Welcome to the Exam Guru YouTube channel, this is Pradeep. आज की जो वीडियो है हमारी, जैसा आपने देखा थंबनेल पे लिखा है, जो आपका बीपीएससी बिहार लोक सेवा आयोग, उसमें जो टीचर की वैकेंसीज थी उसके फॉर्म जो आउट हो गए थे और उसकी एग्ज़ाम की जो डेट है वो आपको मैंने पहले ही बताया था 24 से 26 तक थी। तो उसकी अब एग्जैक्ट टाइमिंग आ गई है कि कितने बजे से एग्ज़ाम होगा और पहले शिफ्ट में और सेकंड जो शिफ्ट होगी उसमें क्या टाइम रहेगा, कितना डिफरेंस रहेगा, उसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेंगे। एडमिट कार्ड आपका कब रिलीज़ होगा, इन सब चीज़ों के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बता दें, देखिए ऑथेंटिक न्यूज़ है ये, 24 से लेके 28, 26 अगस्त तक आपका एग्ज़ाम चलेगा। फर्स्ट एंड सेकंड दो शिफ्ट में चलेगा, प्रथम पाली और द्वितीय पाली में। कहाँ होगा एग्ज़ाम है, ये आपके राज्य स्थित सभी जिलों में अवस्थित परीक्षा केंद्रों में आयोजित कराएगा। स्टेट्स में जितने भी आ, क्या कहते हैं डिस्ट्रिक्ट को अलॉट किया गया है, सेंटर अलॉट किए गए हैं, वहीं पे इनके एग्ज़ाम होंगे। अब एग्ज़ाम कब होगा? ट्वेंटी फोर को पहला एग्ज़ाम है, गुरुवार को, वो आपका फर्स्ट शिफ्ट में होगा। फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम टाइमिंग दस बजे से लेके बारह बजे तक। आपको मैंने पहले ही बताया था, दो घंटा आपको मिलेगा, एक सौ बीस मिनट, जिसमें आपके एटी प्लस फोर्टी वाला प्रोजेक्ट चलेगा फॉर्मेट, ठीक है। अस्सी क्वेश्चन जो होंगे वो आपके सब्जेक्टिव होंगे, चालीस जो होंगे आपके वो जीएस से रिलेटेड है। तो आपका जो पहला एग्ज़ाम है दस से साढ़े बारह, दस से बारह का, वो आपका सामान्य अध्ययन का होगा, यानी कि जनरल स्टडी से रिलेटेड, और ये कैटेगरी वन टू फिफ्थ के लिए। इसमें सिर्फ मेल कैंडिडेट होंगे, फीमेल कैंडिडेट इसमें नहीं है, क्योंकि मेल और फीमेल का दोनों का अलग टाइमिंग रखा गया है। मेल कैंडिडेट जो हैं वो टेन टू ट्वेल्व एग्ज़ाम देंगे, और जो सेकंड शिफ्ट स्टार्ट होती है वो आपकी थ्री थर्टी से फाइव थर्टी तक है। सेम वही है, जीएस का एग्ज़ाम होगा आपका वन टू फिफ्थ क्लास के लिए, और इसमें जो होंगी वो फीमेल कैंडिडेट एग्ज़ाम देंगे, ठीक है। यानी फर्स्ट शिफ्ट में मेल कैंडिडेट हैं एंड सेकंड शिफ्ट में आपका फीमेल कैंडिडेट है। ये चौबीस तारीख को एग्ज़ाम कंप्लीट होता है आपका। उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ तारीख को एग्ज़ाम है। ट्वेंटी फिफ्थ को आपका जो है वो लैंग्वेज वाला है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ अगेन टाइमिंग वही है दस से बारह मेल कैंडिडेट के लिए, और उसके बाद सेकेंड शिफ्ट जो है वो फीमेल कैंडिडेट के लिए। It's clear. Next है आपका ट्वेंटी सिक्स सैटरडे के दिन, उस दिन आपका जो होगा सामान्य अध्ययन एवं विषय, जो आपका सब्जेक्टिव है नाइन टू टेंथ के लिए वो एग्ज़ाम होगा। इसमें मेल फीमेल जो है वो अलग कैटेगरी नहीं करी गई है, इसमें सेम फर्स्ट शिफ्ट के अंदर जितने भी कैंडिडेट हैं सबका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। फर्स्ट शिफ्ट जो है आपकी टेन टू ट्वेल्व वाली, उसी में आपका नाइन टू टेंथ के लिए जितने भी कैंडिडेट हैं, अभ्यर्थी हैं, उन सबका एग्ज़ाम होगा फर्स्ट शिफ्ट में। और अगर उनमें ही इस किसी भी कैंडिडेट ने इलेवन ट्वेल्थ के लिए भी अप्लाई कर रखा है तो वो सेकंड शिफ्ट में थ्री थर्टी से फाइव थर्टी तक में इलेवंथ और ट्वेल्थ के लिए अपने एग्ज़ाम दे सकते हैं।
ठीक है, यानी कि आपका ट्वेंटी सिक्स को एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा सेकंड शिफ्ट के बाद। अब बात करें कि इसका एडमिट कार्ड कब आएगा, तो जैसे एडमिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन दी गई है, बताया जा रहा है कि लगभग दस आठ तक एडमिट कार्ड आप Download कर सकेंगे। ठीक है, यानी कि दस तारीख तक आने के चांसेस है कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो आ जाए। अब अभ्यर्थी प्रवेश पत्र Download करने के पूर्व पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और डैशबोर्ड में लॉगिन के उपरांत अपलोड करके उसके बाद ही प्रवेश पत्र Download कर पाएंगे। अच्छा, अब इसका प्रोसेस क्या है, ऐसा नहीं है सिंपल आपको Download हो जाएगा, आपको पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो उसमें क्या करनी पड़ेगी, अपलोड करनी पड़ेगी। ठीक है, और पासपोर्ट साइज़ जो होनी चाहिए वो आपकी कितनी होनी चाहिए, पच्चीस के बी, ट्वेंटी फाइव के बी। आपका ई एडमिट कार्ड आएगा, उसमें आपका आप परीक्षा केंद्र जो है, कोड है, सब कुछ उसमें होगा, सेंटर कोड, ज़िले का नाम भी उसमें डिटेल दी होगी, किस ज़िले में आपका एग्ज़ाम होगा। उसके बाद बात करें, सभी अभ्यर्थी प्रतिपाली प्रवेश पत्र के अतिरिक्त प्रति अपने साथ परीक्षा केंद्र ले जाना सुनिश्चित करें। परीक्षा अवधि के वेक्स के समक्ष हस्ताक्षर कर उन्हें सुपुर्द करना आवश्यक है। यानी कि आप जितने भी एग्ज़ाम देंगे, तीन दिन है तो आपको आपको अलग अलग सबके लिए एडमिट कार्ड ले जाना है, क्योंकि वहाँ पे आपको सिग्नेचर करना पड़ेगा। ठीक है, और वो आपका सबमिट भी हो सकता है। आगे है परीक्षा केंद्र कोड के संबंध जानकारी इक्कीस आठ से उपलब्ध कराई जाएगी। जो आपका सेंटर कोड होगा, मतलब सेंटर आपका कोड दे दिया, उसका सेंटर कोड कहाँ पड़ रहा है, किस स्कूल में है, किस कॉलेज में है, तो उसके बारे में डिटेल आपको ट्वेंटी वन को प्रोवाइड कराई जाएगी, जस्ट एग्जाम से तीन दिन पहले। ओके, आगे आप दस आठ से परीक्षा केंद्र में चार दिन पूर्व तक अर्थात दिनांक बीस आठ तक प्रवेश पत्र रूप से Download कर सकते हैं। आप बीस तक Download कर सकते हैं। अभ्यर्थी को परीक्षा प्रारंभ होने के एक घंटा पूर्व ही परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। यानी कि कैंडिडेट जो है, एग्ज़ाम आपका जो स्टार्ट होगा वहाँ पे एक घंटा पहले आप एंट्री कर सकते हैं और एक घंटा पूर्व उसके बाद आ, क्या होगा, परीक्षा जो है आपकी जब एंट्री कर लेंगे, ओ एम आर सीट का प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है ये आपकी जो ऑफलाइन मोड में है, ऑनलाइन मोड में एग्ज़ाम नहीं हो रहा है ये। ठीक है, वहाँ आपको ओ एम आर सीट दी जाएगी और उसके बाद फिर आप ओ एम आर सीट में आंसर करेंगे। ठीक है, ओ एम आर सीट आपकी वहीं ले ली जाएगी, क्वेश्चन पेपर आपको है जो इशू कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये थी इन्फॉर्मेशन, I hope आपको इसमें क्लियर हुआ होगा सब कुछ। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे, उसका रिप्लाई मैं आपको कर दूंगा। ठीक है, तो जितने भी कैंडिडेट हैं, जितने भी अभ्यर्थी हैं, जिन्होंने भी फॉर्म भरा था, अपनी प्रिपरेशन जारी रखें और सभी को Exam guru की तरफ से ऑल the best.